नमस्ते दोस्तों, आज मैं बात करूँगा अपने दिन के बारे में। मेरा दिन बहुत ही ख़राब हुआ है, ठीक है, ख़राब दिन था, मूड बहुत ही ख़राब है और I am sure कि आपका भी ऐसा दिन होता होगा कि आपके दिन बहुत ही ख़राब हो और आप एंग्जाइटी है, सैडनेस है दिन में, किसी ने कुछ बोल दिया, बहुत बुरा लगा, गुस्सा आया, तो काफ़ी कुछ है। मुझे भी आज बहुत गुस्सा आया, <laughs> बहुत मतलब गुस्सा ही आया बहुत कि मन कर रहा था कि सामने वाले का सर फोड़ दूँ, पर हाँ नहीं फोड़ा सर, इधर बैठा हूँ <laughs> घर पे। तो का, सब लोगों का ऐसे दिन खराब होता है, है ना। तो लोग क्या करते हैं उस, अगर वो मूड ख़राब हो तो लोग कैसे मूड वापस ठीक करते हैं और कैसे, मतलब सही तरीका क्या है, गलत तरीका क्या है, ये मैं, आ, मैं अपने <clears throat> हिसाब से, जो मेरे एक्सपीरियंस से, जो मैंने किताबें वगैरह पढ़ी है, उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा। तो देखो क्या होता है कि जैसे जब मेरा मन बहुत ही ख़राब था, मैं घर आया तो मन तो मुझे पहले लगा कि अरे यार इतना दिमाग ख़राब है, ठीक है, कुछ मस्त खाते, अच्छा खाते हैं, समोसा जलेबी टाइप्स, कुछ बिरयानी वगैरह कुछ मंगाओ और कुछ खाओ, ठीक है। वो ईटिंग जो होती है ना, एंग्जाइटी की ईटिंग या जो मतलब इमोशनल ईटिंग, वो तो वो इमोशनल ईटिंग तो बिग नो है। इमोशनल ईटिंग का कोई फ़ायदा नहीं है। देखो जो जब आपका मूड ख़राब होता है और जब आप उससे उभरने की कोशिश करते हो, उसे कहते हैं कोपिंग मैकेनिज्म, ठीक है। आपका जो कोपिंग मैकेनिज्म है वो हेल्दी होना चाहिए। अब ये जो ईटिंग वाला है वो अनहेल्दी है। या फॉर एग्जांपल आप किसी को फ़ोन करोगे अपने दोस्त दोस्त को और अपना दुखड़ा रोओगे, आप कहीं बोलेंगे कि वो अच्छी बात है ना, लोगों से बात करनी चाहिए, बट अगर तुम सिर्फ अपना दुखड़ा रो रहे हो, ठीक है, और रोते जा रहे हो, दुखड़ा रो के तुम्हें अच्छा लगा, ठीक है, तो एक फर्स्ट स्टेज वो है। सेकंड स्टेज है कि जो आपका सामने वाला है, आप दुखड़ा रो रहे हो और फिर आप सोल्यूशन मांग रहे हो, या आप उसको जब बता रहे हो तो आपका सोल्यूशन खुद दिमाग में आ रहा है। मतलब कि दोस्त को जब बात कर रहे हो, दोस्त को इसके बारे में बता रहे हो, तो तुम्हारा सोल्यूशन ओरिएंटेड थिंकिंग होना चाहिए कि यार ठीक है ये हो गया, ये मैं दुख, दुखड़ा रो दिया, उसके बाद सोल्यूशन मांगो या डिस्कस करो कि क्या सोल्यूशन होगा इसका। अगर बैठ के तुम बस दुखड़ा रो रो के बस आ, बैठ गए कि हाँ यार उसको फ़ोन किया, दुखड़ा रो दिया, सही है, तो देखा जाए तो वो एक मतलब एक ड्रग का काम करता है कि दोस्त को फ़ोन किया, दुखड़ा रो दिया, अच्छा लगा, कुछ पर फ़ायदा नहीं हुआ, ना कुछ सीखा कि आगे अगर वो सिचुएशन होगी तो क्या करना है, कुछ नहीं किया, बस चुपचाप वापस बैठ गए, ठीक है, और थोड़ी देर अच्छा लगा पर वापस वो मूड ख़राब है, ना कोई सोल्यूशन मिला। तो ये चीज़ तो करना ही नहीं चाहिए आपको, ये चीज़ का कोई फ़ायदा ही नहीं है। बाकी फिर या तो लोग आ, सबसे जो डेंजरस होता है वो है कि लोग ड्रग्स ड्रग्स दारू वो सब कर लेते हैं। ठीक है कि दा, दारू पीना दारू पीने लग जाते हैं ड्रग्स कर लेते हैं। पर वो क्या है बहुत ही टेम्पररी है शॉर्ट टर्म है। ठीक है शॉर्ट टर्म थोड़ा अच्छा लगा बट उसके बाद फिर फिर क्या होता है कि आ, अच्छा लगा थोड़ी देर अच्छा लगा नशा हो गया सब सही लग रहा है। बट अगले दिन तुम उठोगे तो देखोगे कि हमेशा ना एंग्जाइटी सैडनेस बढ़ जाती है। क्योंकि ये तो रिसर्च से प्रूवन है कि जो दारू है ड्रग्स है वो है ना शॉर्ट टर्म में आपकी एंग्जाइटी दबाती है बट वो जो दबी हुई एंग्जाइटी है वो पटाक करके होता है ना कि आपने दबाया आ, उसको किसी चीज़ को आ, कोई ऐसे बॉल होती है रबर बॉल वो उसको दबा दिया ज़ोर की पर छोड़ोगे तो वो वापस अपने शेप में आ जाएगी ना तो तुम्हारी एंग्जाइटी भी वैसी है। तुम दारू पी के वगैरह उस टाइम तुमको अच्छा लग रहा है बट फाइनली अगले दिन वो एंग्जाइटी बढ़ेगी ही बढ़ेगी। तो दारू ड्रग्स फ़ूड ये सब चीज़ों से दूर रहो, ये कोपिंग मैकेनिज्म सही नहीं है। तो अच्छे कोपिंग मैकेनिज्म क्या है? अच्छा कोपिंग मैकेनिज्म है, जैसे मैंने क्या किया, मेरे को लग रहा था कि मैं खाना खाऊँगा, ठीक है, कुछ ज़्यादा भर के खाता हूँ अच्छा लगेगा और बैठ के टीवी लगाऊँगा, यूट्यूब पे कुछ माइंडलेस वीडियोस देखूँगा। वो यूट्यूब पे माइंडलेस वीडियो देखना, टीवी पे माइंडलेस वीडियो देखना, ये भी खराब कोपिंग मैकेनिज्म है, इससे भी आपको फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है, इससे नुकसान ही होता है, वो माइंडलेस चीज़ है। आपका फोकस, आप बस बेसिकली आपका फोकस है, आपका फोकस वो जो सैड वाली चीज़ें हैं, जो मूड ऑफ वाली चीज़ें पे जाना, जाना, जा रहा है, ठीक है। जो हमारा जो माइंड है उसमें थोड़ा नेगेटिव बायस होता है, जो नेगेटिव चीज़ों पे ज़्यादा हमारा ध्यान जाता है, तो तुम्हारे साथ कुछ गलत हुआ तो तुम्हारा ध्यान उधर ही जाएगा। थिंग is that जब अगर तुम अपना ध्यान बटाते हो किससे, या तो दोस्त से बात करके, या टीवी पे माइंडलेस कुछ भी देख के, या मैं भी ज़्यादातर मैं क्या करता हूँ कार्टून लगा लेता हूँ, ठीक है। तो मुझे पता है कि वो गलत है, पर मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी से गलतियाँ हो जाती है, मैं भी पूरे टाइम जैसे किताबों में लिखा है वैसे तो नहीं जी सकता, राइट। तो <clears throat> वो कुछ कार्टून वार्टून लगा लिया, ये वो कर लिया, अपना फोकस शिफ्ट कर लिया, ये भी गलत है। क्योंकि कोई प्रॉब्लम आती है, कोई मैथ्स का कोई क्वेश्चन होता है, वो प्रॉब्लम कहते हैं ना मैथ्स के क्वेश्चन को, प्रॉब्लम है तो उसका सोल्यूशन होता है ना। तुम, तुम बस इग्नोर कर रहे हो कि मैं ना बस क्वेश्चन पेपर कहीं पे छुपा दूँगा तो मैं पास हो जाऊँगा। क्वेश्चन पेपर छुपाने से पास नहीं होगे, क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने से पास होगे। तो कोई अगर प्रॉब्लम है तो उसका सोल्यूशन ढूंढो। अब जैसे मैं <clears throat> मैंने क्या किया, मेरा कोपिंग मैकेनिज्म क्या था, मैं सोचा कि मैं इस पर वीडियो बनाऊँगा और वीडियो बनाते बनाते मेरे को सोल्यूशन भी दिखने लग गया उसका कि मैं ये थोड़ा हेल्दी कोपिंग मैकेनिज्म है कि मैं अपनी बातें भी शेयर कर रहा हूँ, बट मैं ये नहीं है कि मैं बस वेंट आउट कर रहा हूँ कि हाँ यार ये गलत है वो गलत है, नहीं, मुझे पता है कि मैं सोल्यूशन ओरिएंटेड ही जाऊँगा। मेरा जो वीडियो है हमेशा प्रॉब्लम से शुरू होता है और फिर सोल्यूशन पे जाता ही जाता है, तो मुझे पता है कि मैं सोल्यूशन पे जाऊँगा, तो ये मेरा एक हेल्दी कोपिंग मैकेनिज्म है। उसके बाद फिर वॉक पे जाना, एक्सरसाइज करना, वो भी एक आपका क्या होता है कि आपका फोकस चेंज होता है, आपकी बॉडी की वाइब्रेशंस चेंज होती है, आपको अच्छा फील होता है, एंडोर्फिन्स जो हेल्दी हार्मोन्स है वो निकलते हैं हमारी बॉडी में, तो अच्छा फील होता है। तो एक्सरसाइज करना, वॉक करना, ठीक है, किसी दोस्त से बात करना और सोल्यूशन पे भी आना कि ठीक है ये प्रॉब्लम है, ये हो गया, अब इसका सोल्यूशन क्या है, वो भी ज़रूरी है। फिर उसके बाद मेडिटेशन करना, कुछ आप अगर आप फोकस शिफ्ट करना चाहते हो तो टीवी वगैरह देखने से अच्छा है कि किताब पढ़ सकते हो। बट मैं ये मानता हूँ कि जब आपका मन बहुत ही ज़्यादा उत्तेजित है और मन में बहुत सारी चीज़ें चल रही है तो किताब पढ़ना मुश्किल है, ठीक है, मेरा भी मुश्किल हो जाता है किताब पढ़ना। तो फिर इसके, इससे क्या होता है कि जैसे फिर मैं मोटिवेशनल वीडियोस चला लेता हूँ, ठीक है, या तो कभी-कभी मैं अपने वीडियोस ही चला लेता हूँ, ठीक है, मोटिवेशनल वाले, जैसे मैंने विल पावर पे बनाया है, डिसिप्लिन पे बनाया है, या तो मैं doctor Jordan Peterson, David Goggins, ठीक है, आ, और ऑल्सो अभी मैं आ, और भी हिंदी में भी जैसे काफ़ी सुन लेता हूँ मैं। आ, अभी मैं अवध ओझा सर को आ, सुनना, मतलब पहले भी सुनता था, उनको भी सुनता हूँ, कभी-कभी उनको सुन लेता हूँ, कभी-कभी विकास दिव्यकृति या <clears throat> बाकी जो हमारे हिंदी के भी, या जो मैं गीता का कोई पाठ लगा लेता हूँ, या, आ, या जैसे कुछ भी, मतलब जैसे हमारा वो है <clears throat> हमारा पाठ होता है जैसे, तो वो पाठ मैं कर लेता हूँ मन में, ठीक है, मूल मंत्र कहते हैं उसे, तो वो मन में कर लेता हूँ। तो कुछ ना कुछ बेसिकली क्या करता हूँ कि कुछ अपने माइंड को, अपने फोकस को शिफ्ट करने की कोशिश करता हूँ, पर एक पॉजिटिव तरीके से, ना कि समोसे खा के और आ, वो कार्टून्स देख के। कुछ पॉजिटिव चीज़ करना, ठीक है, प्रॉब्लम हो गई है, जब प्रॉब्लम होती है, जब सैडनेस होती है, देखो सैडनेस का फ़ायदा होता है आ, कि जब सैड होते हो ना आप, तो आप क्या करते हो, आप एक एनालिसिस मोड में चले जाते हो कि क्या गलत हुआ, मैं क्या कर सकता था। वैसे अगर आप हँसी खुशी जी रहे हो तो आप एनालिसिस नहीं करोगे अपने लाइफ का, अपने लाइफ का एग्जामिनेशन नहीं करोगे। पर जब आप सैड होते हो ना, तब आप सोचते हो कि क्या गलत हुआ, क्या मैं क्या कर सकता था, तो एक एनालिसिस मोड में आप चले जाते हो और वो भी ज़रूरी है, ठीक है। सोक्रेटिस जो है बहुत बड़े फिलोसोफर है, वो ये कहते हैं कि an unexamined life is not worth living. अगर आप अपनी लाइफ को एग्जामिन नहीं करोगे, उसको एनालाइज नहीं करोगे और देखो कि मेरी गलती क्या है, ठीक है, तो आप आगे अच्छी तरह से नहीं जी पाओगे, नहीं बढ़ पाओगे। कहते हैं ना, विराट कोहली के भी मेरे मुंह से सुना है ये कोट कि जो सक्सेस है उसमें ईगो भर जाता है, पर जो ग्रेटेस्ट टीचर है वो लॉस है, वो सैडनेस है। तो सैडनेस जब आ रहा है तो तो उसका यूज करो। तभी मैं कह रहा हूँ कि सोल्यूशन की तरफ जाओ, ठीक है। तो उस जो तुम्हारा जो सैडनेस वाला, तुम हार गए या तुम्हारा तुम्हें किसी ने डांट दिया, जो जो भी हुआ, या ऑफिस में आज ऐसे सब हुआ कि मेरे को मन किया कि सर वर फोड़ दूँ, ये वो कर दूँ, बट वही है, नहीं कर सकते भाई, पापी पेट है, पेट तो चलाना ही है, ठीक है। मैं एक बोलूँगा कि यार नौकरी ना ठीक है करो, बट नौकरी वो करो कि थोड़ा उसमें मन लगे। मन लगना ज़रूरी है, मन लगे, रिस्पेक्ट मिले, पैसा भी मिले। बट I think मुझे लगता है कि अगर प्रायोरिटी में करूँगा तो वैसी जॉब करो जिसमें पहला तो मन लगे, ठीक है, सेल्फ रिस्पेक्ट तुम्हारी कायम रहे, सही रहे, और थर्ड पैसा है। पैसा भी इंपॉर्टेंट है, मैं ये नहीं कह रहा कि एक हज़ार की नौकरी करो, ठीक है, नौकरी करो, अच्छी तरह से नौकरी करो, बट क्या बोलते हैं कि सेल्फ रिस्पेक्ट, इंटरेस्ट, ये सब इम्पोर्टेंट है। चलो कमेंट सेक्शन पे ये लिखना कि तुम्हारे हिसाब से कितनी सैलरी पर मंथ अच्छी सैलरी है, ठीक है, इतनी तो होनी चाहिए, इतने से इतने के बीच में होना चाहिए कि जैसे पचास से साठ के बीच में तो होनी चाहिए, वो सही अच्छी सैलरी है। और दूसरी बात है कि आज का जो वो है चैलेंज है 500 लाइक्स का है, तो 500 लाइक्स करो, ठीक है। तो तुम तो सत्तर अस्सी में ही छोड़ देते हो लाइक्स को, पाँच सौ आठ सौ करो तो कुछ मज़ा आए, लड्डू पेड़े बांटे, ठीक है। तो ये है, तो कोपिंग मैकेनिज्म अपने हेल्दी करो, ठीक है। बेस्ट तो होगा कि एक्सरसाइज करो, ठीक है, वॉक पे जाओ, सोल्यूशन पेपर पेन उठाओ और सोल्यूशन ढूंढने की कोशिश करो, मेडिटेशन करो, अपने मन को शांत करो, अच्छा खाओ, फ्रूट्स खाओ। अच्छा खाते हो तो अच्छा फील होता है कि हाँ कुछ अच्छा कर रहा हूँ मैं। या कुछ कभी कभी क्या होता है कि एक अकम्प्लिशमेंट वाली फीलिंग, कुछ है ना छोटा टास्क करो, फॉर एग्जाम्पल घर साफ करने लग जाओ, तो घर साफ जब करोगे तो एक अच्छी फीलिंग आएगी। अब क्या हो गया कि जब तुम्हारा दिन खराब है तो तुम्हें बहुत ही नेगेटिव फीलिंग्स आ रही है, तो तुम्हें एक छोटी सी भी पॉजिटिव फीलिंग आएगी ना तो तुम्हें अच्छा लगेगा। तो तुम ये कर सकते हो कि तुम जैसे मैंने भी अपना जो घर है वो थोड़ा ठीक करने की कोशिश करी, ठीक है, और बेड, बेड मेरा मैंने बनाया, तो वो सब चीज़ें आप करते हो ना, छोटे छोटे टास्क जब आप कर लेते हो तो उसमें एक तो आपका फोकस शिफ्ट हो जाता है, सारा काम तो मतलब सारे पैसे तो फोकस के ही है, फोकस को हमें शिफ्ट करना है। एंड उसके बाद जब आप अकम्प्लिशमेंट करते हो कि यार मैंने ये ठीक कर दिया, ये यहाँ पे वो कर दिया, तो अच्छा लगता है, अच्छा तो लगता है भाई, ठीक है।
वही है। आज मैंने बहुत ही इम्प्रॉम्प्टू इम्प्रॉम्प्टू मतलब कि ज़्यादा सोचा नहीं, कैमरा खोला और चालू। तो वो बनाया है वीडियो। I hope आप समझ गए होंगे। मेन फंडा है कोपिंग मैकेनिज्म जो है, सैड होते हो तो कोप करने की कोशिश करते हो, सैड होते हो तो आपकी बॉडी, आपका माइंड उसको वो करता है, बैटल करता है, ठीक है। वो बैटल जो है वो पॉजिटिव बैटल होनी चाहिए, वो हेल्दी बैटल होनी चाहिए, हेल्दी कोपिंग मैकेनिज्म होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। एंड नो दारू, no cigarette, no unhealthy foods. Unhealthy food junk वो खा लो दोस्तों के साथ, पर जब सैड हो तो ये सब नहीं करना, ठीक है। और दारू और सिगरेट के तो मैं बिल्कुल खिलाफ हूँ और कि नहीं पीना चाहिए। वो मुझे लगता है कि देखो दोस्तों वोस्तों के साथ तो खुशी वुशी में लोग पीते हैं, बट मुझे लगता है कि ज़्यादातर लोग ना जब सैड होते हैं या <clears throat> anxious होते हैं, जो मेंटल हेल्थ पेशेंट्स, वो जब पीते हैं तो वो क्या करते हैं, वो एस्केप ढूंढते हैं, भागते हैं अपनी प्रॉब्लम से। तुम प्रॉब्लम से भाग रहे हो, इसी के लिए कंपल्शन कर रहे हो, इसी के लिए एंक्शियस बैठे हो। प्रॉब्लम को फेस करो, फेस करो, डर के आगे जीत है, ठीक है। तो करने का क्या करने का, फेस करने का। मेरा ना मुंबईया, मैं मुंबई में काफ़ी टाइम रहा हूँ तो मेरे मुंबईया हिंदी निकल जाती है, बट हाँ, तो I hope आप समझ गए होंगे, ये वीडियो फ़ायदे का होगा आपको। एंड uh, बने रहो Knowledge Liberates, और अभी और बहुत सारी चीज़ें पे डिस्कस करेंगे। आप भी अपनी बातें बताओ, आपको भी अगर मेंटल हेल्थ पे बात करना है तो आप वीडियो बना के भेजो, मैं उसको अपलोड करूँगा चैनल पे, ठीक है। तो आ, लगे रहो, ठीक है, लगे रहो मुन्ना भाई की फाइटिंग।